बाउजन समाज की हर ख़बर पाने के लिए सब्सक्राइब करें अमबेटकार पीपोल्स वोईज और पहला आइकन दबाए पिछोर के अंदर बावा साहब अमबेटकार जी की मूर्ती तोडने का मामला पिछले दो-तिन दिनों से काफी ज्यादा शुर्कियों है आपको पता है कि जिस दिन राम मंदिर की नियू रखी गई थी उसी दिन ये मूर्ती तोड़ी गई थी जो कि मद्यप्रदेश के स्यूपरी जिले के पिचोर सहर के बस स्टेंड पर लगी थी इस मूर्ती का तोडने का पूरा गट्टा करम सीसी टीवी कैमरे में कैद भी हो ग समाज के लोग भी बाबसाम बेटकर जी की मूर्ती तोड़ी जाने के मामले से काफी ज़्यादा आक्रोशित थे बाउजन समाज पार्टी सहीथ बाउजन समाज के लोगों ने भी तीन दिन का अल्टेमेटम दिया था कि तीन दिन में आरोपी को गरपतार किया जाए पुलि जिले की जिला कलेक्टर ने आपको बता दे कि इस गटा करम के फुष्टी करते हुए उन्होंने का कि बाबसाम बेटकर जी जो कि भारत की सुविदान निर्मात है थे उनकी मूर्ती तोड़ने वाले आरोपी को गरपतार कर लिया गया है आपको बताने की कोशिश करें तो आरोपी जो है नाबालिक बताया जा रहा है इस वज़े से उसके किसी भी प्रकार की कोई पैचान है वो जागर नहीं की जा सकती और आपको हम कलेक्टर का बयान भी सुनाएंगे कि वो क्या कुछ कह रही है लेकिन उससे पहले हम कहना चाहते हैं कि पूरा मामला जो सिवपर आपको बतादा है कि पूरी तरह के सका है कि नाबालिंग होने के वज़े से किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी इसकी शेर नहीं की जाएगी ना जाती धरम मजब किसी भी प्रकार का कोई भी जो जानकारी है इसकी शेर नहीं की जाएगी मिलेंगे कि इस ने वीडियो ने अपडेडों के साथ लेकिन उससे पहले आपको कलेक्टर का बयान सुनवाते हैं शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में पिचोर अनुबाद में बस्टान पर डॉक्टर बाबा साहेब अमेकर जी को मूर्ती को कुछ असलतमाजिक तक्वा द्वारा शतिग्रस कर लिया गया जिसमें जांच के निर्देश दिये गए थे आज पोलिस द्वारा आरोपिगन को गिरफ्तार कर लिया गया है शहर में सिती शांति पूर्ण है